पढ़ा चार प्रकार के आनंद। पहला तमोगुणी वृत्ति से लेकर के, दूसरा रजोगुणी वृत्ति से लेकर के और तीसरा सत्वगुणी वृत्ति से लेकर के। तमोगुणी वृत्ति को लेकर के आनंद की परिभाषा क्या हो गई? जब जगत के विषयों का हम त्याग कर देते हैं, वो त्याग में जो खुशी है, वो तमोगुणी वृत्ति। लेकिन ये जो आनंद खुशी होगी, ये मानसिक है, ये ब्रह्मानंद नहीं है। फिर दूसरा राजसिक है, हमारा पूरा जीवन इच्छाओं को पूरा करने में लगा है। अब इच्छा ही छोड़ दो, जो है वो ठीक है, कोई दुराग्रह नहीं। तो जहाँ हमने इच्छा का त्याग कर दिया, संकल्प प्रभवान कामान त्यक्त्वा सर्वान अशेषता। तो जैसे जैसे इच्छाओं का प्रभाव कम होगा, वैसे वैसे मन आपका शांत रहेगा। तो इच्छा के त्याग के कारण मन शांत हुआ, यह जो आनंद है, ये रजोगुणी आनंद है। लेकिन ये भी केवल आपके वृत्ति में ही है, मन में ही है। फिर सत्वगुणी आनंद क्या है? सत्वगुणी आनंद है कि व्यक्ति बिना किसी आ, किसी भी कारण से विक्षेपित नहीं होता, जो है वो ठीक है, कोई निंदो कोई वंदो, कुछ फर्क नहीं। तो तीन बातें हो गई, संग्रह का त्याग, इच्छाओं का त्याग, मान अपमान का त्याग। ये तीन बातों का त्याग करने से जो आनंद होता है, ये केवल मानसिक आनंद है, ये ब्रह्मानंद नहीं है। फिर ब्रह्मानंद क्या हो गया? ब्रह्मानंद वो है जब हम गहरी नींद से उठते हैं, दो क्षण के लिए नींद में तो नहीं है लेकिन जगे भी नहीं, उस समय जो आनंद होता है वो ना तो इंद्रियों से होता है, ना तो विषय से होता है, ना तो भोग से होता है, ना तो आदर सत्कार से होता है, वो केवल आनंद होता है। वो जो आनंद है जिसको पंचदशीकार ने वासनानंद कहा है, वो जो आनंद है वो है सबके प्रति, माने मन के प्रति निरपेक्ष हो जाए, उदासीन हो जाए, तो ये उदासीनता का जो आनंद है वो ब्रह्मानंद है। उसमें किसी भी वृत्तियों का व्यापार नहीं, उसमें किसी भी विषयों की उपलब्धि नहीं, उसमें किसी भी इच्छा की पूर्ति नहीं, उसमें किसी प्रकार का प्रयत्न नहीं। देखो, तो यह जो विचार करने की और प्रश्न के उत्तर देने की प्रक्रिया है ना, उसका ये सूक्ष्म भाग है। पिछला जन्म माने उस जन्म में हमारा ये देह नहीं था, अगले जन्म में ये देह नहीं रहेगा। और जितने अच्छे बुरे कर्म किए थे, देह ने नहीं किए थे, देही ने किए थे, माने हमने किए थे। तो हमारी जो सत्ता है देह निरपेक्ष है, देह सापेक्ष नहीं है। लेकिन हमारा पूरा जीवन देह सापेक्ष सत्ता से ही चलता है। और जहाँ हमने अपने आप को स्त्री पुरुष मान लिया, बस वहाँ से संसार शुरू हो गया। इसीलिए शरणानंद जी महाराज से बड़ा प्रेम से आदर दिखा दिखा करके झूठ मूठ अपने बॉस को खुश करने का प्रयत्न करता है, चाहता है कि मेरे सबॉर्डिनेट भी वैसा ही करे, लेकिन उनकी पोल खुल जाती है, वो नहीं करते, फिर उनको गुस्सा आता है। देखो, बड़ों के साथ आदर से बात करना ये कोई खास बात नहीं है। अपने से जो छोटे हैं उनके साथ भी आदर से बात करना ये खास बात है। ये बात हमने आप ही लोगों से सीखी। इनके गुस्से का कोई मतलब नहीं, हमेशा ही गुस्सा करते। ये जब नॉर्मल बोलते हैं ना, तब लगता है कि कोई गड़बड़ी है इनके साथ। देखो, इसीलिए ये क्रोध क्रोध जो है ना, ये बहुत बड़ा भयानक शत्रु है। शास्त्रों में देखेंगे, क्रोध के कारण ही जितनी आपत्तियाँ आई है, एक क्रोध के कारण है।